गुड इवनिंग सभी दर्शकों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। पूरा देश इस समय कोरोना महामारी से जूझ रहा है। पर डे चार लाख से अधिक कोरोना संक्रमित केसेस डिटेक्ट हो रहे हैं। ऐसे में DRDO की तरफ से एक राहत भरी खबर आई है। DRDO ने एक मेडिसिन डेवलप की है जिसका नाम है टू डी जी और बताया जा रहा है कि ये दवा कोरोना के इलाज में प्रभावी है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में, क्या है ये मेडिसिन और क्या है इसका इफेक्ट। ये जानकारी अपने साथियों को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि हर व्यक्ति इस समय कोरोना महामारी के कारण तनाव में है, त्रस्त है और सशंकित है कि कहीं वो अभी तो पॉजिटिव नहीं है। तो चलिए जान लेते हैं इसके बारे में विस्तार से। तो ये खबर है नई दिल्ली से। Defence research and development organisation द्वारा विकसित कोरोना वायरस बीमारी कोविड नाइन्टीन के खिलाफ दवाई को साल भर परीक्षण के बाद आपातकालीन उपयोग के लिए डीजीसीआई ने मंजूरी दे दी है। भारत ने बीमारी के खिलाफ लड़ाई में एक और महत्वपूर्ण कदम उठाया है। दवा के क्लिनिकल उपयोग को मंजूरी देने के बाद सरकार को उम्मीद है कि उससे मेडिकल ऑक्सीजन पर निर्भरता कम होगी और अस्पतालों में भर्ती मरीजों की जल्दी ठीक होने में मदद मिलेगी। आइए जानते हैं कि ये मेडिसिन कैसे काम करेगी। जब two deoxy D glucose two D G दवा शरीर में प्रवेश करती है तो ये वायरस द्वारा संक्रमित कोशिकाओं के अंदर जमा हो जाती है। ये जो मेडिसिन है ये वायरस के द्वारा जिन कोशिकाओं को संक्रमित किया गया है उन कोशिकाओं के भीतर प्रवेश करती है। जब ये मेडिसिन संक्रमित कोशिकाओं में प्रवेश कर जाती है तो एक बार वहां जाने के बाद ये वायरस के ऊर्जा उत्पादन और मेटाबॉलिक रिएक्शन को और इसे मल्टीप्लाई करने से रोकती है। इसका मतलब यह है कि वायरस बढ़ने से रुक जाता है। DRDO का कहना है कि इसका केवल वायरल संक्रमित कोशिकाओं का चयन करके इकट्ठा करना इसे अद्वितीय बनाता है। तो इसमें ये गुण है कि जो वायरस से संक्रमित कोशिकाएं हैं उन्हीं में ये एंट्री लेता है और उन्हें ही इकट्ठा करता है और उसके बाद उनको आगे बढ़ने से रोक देता है। तो इसको यूज़ कैसे किया जाए? ये दवा पाउडर के रूप में होती है और पानी में घोलकर पिया जा सकता है। तो क्या ये गेम चेंजर साबित हो सकती है?
बताया जा रहा है कि ये दवा अस्पताल में भर्ती की रिकवरी को तेज कर सकती है, मेडिकल ऑक्सीजन पर उसकी निर्भरता को घटा सकती है। अस्पतालों के ट्रायल में ऐसा पाया गया कि 42 परसेंट मरीज जिन्हें रोजाना इस दवा के दो सैशे दिए गए, तीसरे दिन उन्हें ऑक्सीजन सपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ी। सामान्य तौर पर इलाज में सिर्फ 30 प्रतिशत मरीजों का ऑक्सीजन ही तीसरे दिन हटाया जाता है, जबकि दवा मध्यम और गंभीर कोविड मामलों में प्रभावी पाई गई है। पैंसठ साल से ऊपर के लोगों में भी अच्छी तरह से काम करती है। इसे सहायक इलाज के रूप में आपातकालीन उपयोग की मंजूरी दी गई है। दूसरे शब्दों में ये कोई चमत्कार इलाज नहीं है और अन्य तत्वों में शामिल उपचार प्रोटोकॉल का एक हिस्सा होगी। यानी जो दवाएं इस समय यूज़ की जा रही हैं उन्हीं के साथ इसको भी यूज़ किया जाएगा। प्राइस क्या होगी? फ़िलहाल इसकी कीमत का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन सूत्रों का कहना है कि इसके हर सैशे की कीमत 500 से 600 रुपये तक हो सकती है। DRDO का कहना है कि टू डी जी जो आसानी से बड़ी खेप में बनाया जा सकता है। इस प्रोजेक्ट में डॉक्टर रेड्डीज लैब DRDO की इंडस्ट्री पार्टनर है, जिसने अस्पतालों के लिए तय मात्रा में इसका निर्माण भी शुरू कर दिया है। फ़िलहाल ये दवा की दुकानों पर उपलब्ध नहीं हो सकेगी, ये केवल हॉस्पिटल्स में ही अवेलेबल होगी और जो पेशेंट्स वहाँ एडमिट हैं उन्हीं को दी जाएगी। तो यह एक राहत भरी खबर है। ये जानकारी अपने साथियों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। Okay, thank you.